Hello traders and welcome to the studio. Members, आज के दिन हमने ग्लेनमार्क को ट्रेड किया था। ग्लेनमार्क को
Square of N S C S L market paste पाँच सौ बाईस पॉइंट बीस। ओके एंड ऑर्डर बुक लीजिए, सारे ऑर्डर्स अपने लग चुके हैं। पाँच सौ बीस पॉइंट नब्बे पर अपनी एंट्री पार्टली एग्जीक्यूटेड प्राइस है और तेरह सौ छाछठ क्वान्टिटीज़ के ही हमारे ऑर्डर्स लगे हुए हैं और जो ऑर्डर नहीं मिला है उसका हमने स्टॉप लॉस नहीं लगाया यहाँ पर। कोशिश कर रहे थे कि सारे ऑर्डर्स हमको मिल जाए हम तभी अपना स्टॉप लॉस लगाएं, बट चलिए कोई बात नहीं, जितने ऑर्डर्स मिले हम उतने का ही स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा देंगे। बाकी ऑर्डर्स हमारे अगर एग्जीक्यूट होते हैं तो उनका भी स्टॉप लॉस हम लगा देंगे। अभी फिलहाल जितने ऑर्डर्स हमारे एग्जीक्यूट हुए हमने सिर्फ उतने का स्टॉप लॉस लगा दिया है। इस वक्त पोजीशन बुक में अपना जो प्रॉफिट हमको मार्केट शो कर रही है दो हज़ार पाँच सौ पंचानवे रुपये के आसपास का हमारा प्रॉफिट यहाँ पर रनिंग है।
मार्क को ट्रेड किया था। ग्लेनमार्क को आज ट्रेड करने के पीछे का एक बहुत इंपॉर्टेंट रीज़न था जिस वजह से हमने ग्लेनमार्क के अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। उस रीज़न को यहाँ पर हम लोग डिस्क्लोज करेंगे। देखिए यहाँ पर ये वाली जो कैंडल हमारी फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की कैंडल, ये मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल थी। सभी की सभी रेंजेस को हम डिलीट करेंगे, जस्ट यहाँ पर इस वाली रेंज को हम मार्क कर लेंगे, इस वाले पॉइंट को। प्राइस ने देखिए क्या किया है, इसको बहुत इत्मीनान के साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। प्राइस ने देखिए क्या किया कि एक डाउन साइड का मूव हमको इसने दिया। ये मेरा एक लो पॉइंट है, जैसे कि हम इसको मान लें, तो ये मेरा स्विंग ब्रेक हुआ विथ वॉल्यूम। वॉल्यूम के साथ प्राइस ने डाउन साइड की मूवमेंट को डाउन साइड की तरफ, अ, मूवमेंट दिखाया है, ब्रेकआउट किया है। वापस से देखिए प्राइस ने क्या किया, कल उसी रेंज के ऊपर में जाकर के प्राइस क्लोज हो गया था। अब क्योंकि मेरे लिए ये वाली कैंडल इंपॉर्टेंट थी, फिफ्टींथ ऑफ नवंबर की कैंडल, तो प्राइस उसके ऊपर नहीं निकल पाया था, उसके अंदर ही रह गया था। आज क्या हुआ था कि प्राइस ने जो ओपनिंग दी थी हमको हमारी रेंज के डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग दी थी। ओपनिंग जो मॉर्निंग में जो ओपनिंग हुई थी वो मेरी इस रेंज के अंदर ओपनिंग हो गई थी। प्राइस में क्या होना चाहिए था कि जो कल का हाई था वो ब्रेक नहीं होना चाहिए था, जो हमारा कल का हाई लगा था इसको ब्रेक नहीं होना चाहिए था। मेरा जो व्यू था इसको लेकर के कि ग्लेनमार्क आज डाउन साइड की तरफ ज़्यादा बड़ा मूवमेंट नहीं करेगा, हाँ कुछ रिट्रेसमेंट कर सकता है, बिकॉज आप यहाँ पर एक मूवमेंट देखोगे इसका ट्वेंटी थर्ड ऑफ नवंबर का, तो सिंपली यहाँ पर देखिए कि दस परसेंट का मूव आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, दस परसेंट। और वैसे अगर हम काउंट करेंगे तो लगभग तेरह परसेंट से ज़्यादा का मूव कल ग्लेनमार्क ने हमको दिखाया था। देखिए थर्टीन पॉइंट फिफ्टी वन परसेंट का मूव हमको दिखाया था। तो मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि प्राइस आज थोड़ा बहुत भी अगर रिट्रेसमेंट करता है तो भी दो तीन परसेंट का मूव हमको ग्लेनमार्क आसानी से दिखा सकता है, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और पूरे दिन ग्लेनमार्क हमारा साइडवेज मोमेंटम ही शो करता रहा और साइडवेज में ही क्लोज हो गया। सिंपल सी चीज़ है, आप इसको ड्राइंग में समझिए। पहले एक स्टॉक है जिसने अपने सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया, ब्रेक कर देने के बाद में स्टॉक हमारा वापस उसी रेंज के अंदर जाकर के क्लोज हो गया। मतलब ये कुछ सपोर्ट थी अप साइड की तरफ, प्राइस ने इसको गिराया, ऐसे डाउन साइड की तरफ क्लोज हो गया। वापस से प्राइस हमारा उसी रेंज के अंदर जाकर के बंद हो गया। तो जो कल का ट्रेडिंग सेशन था वो कुछ इस तरह से मार्केट ने क्लोज किया, बट अपर रेंज में एक रेजिस्टेंस है जिसको कि ब्रेक करके प्राइस को डाउन साइड की तरफ गिरना था, और अगर ऊपर की दिशा में जाना था तो यहीं से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला जाता। बट प्राइस ने क्या किया कि कल क्लोजिंग उस रेजिस्टेंस पॉइंट के अंदर की तरफ दी, हालांकि बाहर निकलने की कोशिश की, बट आज के ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ कि मार्केट ने ओपनिंग भी हमको यहीं पर दे दी। मेरा व्यू था क्योंकि कल का जो मूवमेंट था ये लगभग लगभग दस परसेंट का मूवमेंट था, जैसा कि अभी हम लोगों ने बात की कि ये वाला जो मूवमेंट था हमारे लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, ये दस परसेंट का मूव था। अगर हम मोटा मोटा देखें तो दस परसेंट के आसपास का मूवमेंट था, ऐसे देखते हैं तो लगभग तेरह परसेंट था। अब अगर प्राइस को रिट्रेस करना है तो क्या होगा कि जिस रेजिस्टेंस पॉइंट से प्राइस कल रिजेक्ट हुआ था, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा इसको, जिस रेजिस्टेंस पॉइंट से अपना प्राइस कल रिजेक्ट हुआ था, आज अगर उस रेजिस्टेंस से रिजेक्शन मिलता है तो प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिर सकता है, गिर सकता है इन द सेंस कि रिट्रेसमेंट हमको दिखा सकता है। अभी थर्टी परसेंट कोई स्टॉक अगर हमारा रन कर चुका है, थर्टीन परसेंट अगर रन कर चुका है, तो रिट्रेसमेंट की जो हम उम्मीद करते हैं वो दो से तीन परसेंट की जनरली रिट्रेसमेंट दिखा देनी चाहिए एक स्टॉक को। बट किसी भी तरह की रिट्रेसमेंट नहीं, ये, ये अपना व्यू है, ये मेरा अपना व्यू है कि दो तीन परसेंट की मूव दिखा देनी चाहिए, ऐसा कुछ फिक्स्ड नहीं है। लेकिन हाँ, जनरली हमने देखा है कि ज़्यादा जो स्टॉक चल चुका होता है वो दो परसेंट तीन, तीन परसेंट की रिट्रेसमेंट हमको दिखा देता है। तो जो मेरा व्यू था कि एक रेजिस्टेंस पॉइंट से प्राइस हमारा कल ऑलरेडी रिजेक्ट हो चुका है और अगर यहीं से इसको आज भी रिजेक्शन मिलता है तो प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ चल सकता है, तो दो से तीन परसेंट का मूव हमको मिलेगा। बेसिकली जैसा हमने सोचा था वैसा हुआ नहीं और प्राइस पूरे दिन साइडवेज पड़ा रह गया। तो एक तो ये हो गया कैंडलस्टिक की बॉडी लैंग्वेज को हमें किस तरह से देखना है, ये तो हायर टाइम फ्रेम पर हो गया। अभी लोअर टाइम फ्रेम की अगर हम लोग बॉडी देखेंगे तो देखिए फाइव मिनट्स में जाइए कोई भी स्टॉक, यहाँ पर भी हम लोग यहाँ कैंडल्स के ऊपर रीड करने से पहले charts के ऊपर समझ लेते हैं। और एक चीज़ याद रखिएगा, जिस भी दिशा में प्राइस को मूवमेंट करना होता है उस दिशा में वो बड़ा बड़ा मूव करता है। अगर नीचे की दिशा में गिरना है तो बड़ा मूव करेगा, और अगर रिट्रेसमेंट करनी होती है तो उस दिशा में उसको कैंडल, मतलब आप ये बोल सकते हैं सिंपल लैंग्वेज में कि जिस दिशा में प्राइस को ट्रेंड नहीं करना है उस दिशा में प्राइस की जो कैंडल्स होती हैं वो छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म होती हैं, छोटी छोटी कैंडल्स बनेगी और वापस से डाउन साइड की तरफ। इस तरह के मूवमेंट्स आपको एक आइडियल कंडीशन में देखने को मिल जाएंगे। बट ग्लेनमार्क ने क्या किया कि गिरते हुए मार्केट में तो ठीक चल रहा था वो, मॉर्निंग में हमारे एंट्री लेने से पहले उस स्टॉक की मूवमेंट बहुत अच्छी थी, बट जैसे ही वो डाउन साइड की तरफ, क्योंकि मेरा व्यू था डाउन साइड की तरफ, और उस दिशा में जब हमने देखा कि प्राइस अप साइड में तो ठीक जा रहा है, डाउन साइड की तरफ रिट्रेसमेंट भी अच्छी दिखा रहा है और डाउन साइड की तरफ गिर भी ठीक रहा है, बट जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए उसकी कैंडल्स छोटी छोटी होती चली गई, छोटी छोटी कैंडल्स होती चली गई। एक कैंडल हमारी दस बजकर दस मिनट की कैंडल, उस कैंडल के लो तक आते आते प्राइस पूरी तरह से साइडवेज हो गया। वॉल्यूम से भी कोई एक्टिविटी नहीं थी, सिंपल सिंपल बहुत छोटी छोटी वॉल्यूम्स यहाँ पर दिख रही थी। हमने क्या किया, फार्मा सेक्टर को इसके साथ एनालाइज किया और ग्लेनमार्क से निकलने का मन बना लिया, बिकॉज हमको लग रहा था कि ये स्टॉक आज साइडवेज मूव हमको शो कर सकता है। देखिए ये वाली जो कैंडल है ना, दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल, दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल के पास में प्राइस आ करके और अप साइड की तरफ निकल गया। ये वाले मूव्स देखिए आप, जो बड़े मूव्स हैं, ये वाले मूव्स देखिए, ये कल का मूव है, ओके, एंड ये, ये, ये आइडियल मूव्स हैं, इस तरह के मूव्स हो रहे हैं। बट जैसे ही स्टॉक अपने रेजिस्टेंस पॉइंट से टकराता है दस बजकर पाँच मिनट के बाद, इसकी मूवमेंट्स देखिए किस तरह की हो जाती है, बिल्कुल छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं यहाँ पर। ये देखिए एकदम छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। जो स्टार्स बनते हैं ना, बहुत ज़्यादा चांस होता है कि प्राइस को ये साइडवेज कर देते हैं, और ये साइडवेज मूवमेंट की निशानी आप इसको मान सकते हो कि साइडवेज मूवमेंट का सिग्नल ये आपको देते हैं। इनका फ़र्क आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पर कितनी बड़ी बड़ी कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं और ये कितनी छोटी छोटी कैंडल्स हैं। तो ये लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस को, कैंडल्स को किस तरह से हम लोग रीड करते हैं, ये देखिए बिल्कुल छोटी छोटी ये चीज़ें आपको ना तो किसी बुक में मिलेंगी ना ही किसी सेटअप में मिलेंगी। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है खुद का, जो इतने दिनों में हम लोगों ने पढ़ा, सीखा, देखा, लॉस किए, प्रॉफिट्स कर करके ये सारी चीज़ें अ, समझ में आ रही हैं धीरे धीरे। अभी भी हमको कुछ भी नहीं आता है, बहुत सारी चीज़ें जो कि एक्सप्लोर करने वाली हैं, थोड़े बहुत ऐसी चीज़ें जो कि हम आपके साथ शेयर करें तो आप उसका बेनिफिट ले सकते हो, बेनिफिट उठा सकते हो। ये जनरल है, आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कीजिएगा मार्केट के अंदर कि मार्केट जिस भी दिशा में जाना होगा उसको उस, उस दिशा में बड़ी कैंडल्स फॉर्म करेगा, और जिस दिशा में रिट्रेसमेंट करना होगा छोटी छोटी कैंडल्स आती हैं, बट ये एक साइडवेज मूवमेंट होता है। ओके, सो इस तरह से देखते हुए हमने क्या किया कि हम यहाँ से निकल गए बाहर। एंट्री जो हमने इसके अंदर अपनी ली थी, ऑर्डर बुक में देख सकते हैं 1538 क्वांटिटीज़ के साथ हमने इसको ट्रेड किया था। 1366 का ही स्टॉप लॉस लगाया था, बाकी के स्टॉप लॉस लगाना ही भूल गए थे क्योंकि मॉर्निंग में जो हमारे ऑर्डर्स एग्जीक्यूट हुए थे वो 1366 ऑर्डर ही एग्जीक्यूट हुए थे, बाकी ऑर्डर्स एग्जीक्यूट नहीं हुए थे। वापस जब प्राइस उस रेंज पर पहुंचा था तब हमको ऑर्डर्स मिले थे। फिलहाल ऑर्डर्स मिल जाने के बाद में सभी क्वांटिटीज़ हमने निकाल दी थी, five, five hundred eighty rupees and twenty पैसे पर सारी क्वांटिटीज़ निकाल दी। और ओवरऑल जो आज के दिन हमको प्रॉफिट हुआ था सो four thousand one hundred and fifty two rupees का प्रॉफिट है। सिर्फ वन रेशियो टू का रेशियो हमको मिला, कोई बहुत बड़ा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो नहीं था। ये वाला जो पॉइंट है अपना, इस पॉइंट पर हम लोगों ने अपनी एंट्री ली थी। यहाँ पर देखिए इस जगह पर अपनी एंट्रीज लगाई थी। यहाँ पर प्राइस जब वापस से रिट्रेस करने के लिए आया तो यहाँ पर हमको सारी क्वांटिटीज़ मिल गई। डाउन साइड की तरफ आता है और यही अपने प्रॉफिट बुक करने का एरिया बन जाता है, क्योंकि मार्केट पूरी तरह से साइडवेज थी, हमें नहीं मालूम था कि आज की मार्केट में क्या होने वाला है। बट हाँ, कुछ कुछ लग जाता है कैंडलस्टिक्स को देखते हुए और अपने सेक्टर को देखते हुए। जैसे ये सेक्टर है, सेक्टर भी देखिए दस बजकर दस मिनट और दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल पर किस तरह के बिहेवियर्स थे। इसने एक सपोर्ट पर आ करके जिस तरह का रिजेक्शन दिखाया, यहाँ से हमको बाहर ही निकलना सही लगा। ओके, तो ओवरऑल ये अपना ट्रेड था आज का। अभी कैंडलस्टिक्स जो हम आपको बता रहे हैं ना, कैंडलस्टिक्स के ऊपर एक पूरा का पूरा वीडियो बनाएंगे, आप लोग उसको देखिएगा, बहुत बहुत हेल्प करेगा वो वीडियो आपकी। छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म होंगी, जिस दिशा में प्राइस को ट्रेवल करना उस तरफ रिजेक्शन कम होंगे और जिस तरफ रिट्रेसमेंट करना होता है उस तरफ से रिजेक्शन ज़्यादा मिलते हैं, यानी कि पिन बार ज़्यादा फॉर्म होती हैं। बहुत छोटी छोटी माइन्यूट माइन्यूट सी चीज़ें होती हैं जो कि ऑब्जर्व करने वाली होती हैं। ये देखिए, पहले यहाँ पर अगर हम सिर्फ इस वाली कैंडल को ही मार्क करें, सभी लाइन्स को हम डिलीट कर देते हैं, सिर्फ इस कैंडल को ही मार्क कर लें तो देखिए आज के दिन का जो पूरा मूवमेंट है, क्योंकि इसका अपना एक सिग्निफिकेशन है। दस बजकर पाँच मिनट की कैंडल में जिस तरह की फॉर्मेशन फॉर्म हुई है और जो वॉल्यूम्स निकल करके आ रही हैं, इसने पूरी तरह से इंडिकेट हमको किया था कि ये कैंडल आज के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो देखिए वही रेंज हमारी एक सपोर्ट फॉर्म कर दी, उसी रेंज पर हमारे लिए एक सपोर्ट फॉर्म हो गया। हमने क्या किया कि यहाँ से झट से बाहर निकलने की कोशिश की, फार्मा सेक्टर को भी देखा कि मेरे अगेंस्ट है, मेरे अपोजिट में, हम निकल गए यहाँ से। तो प्राइस के अंदर भी कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं आया है, उसी रेंज में ही मार्केट क्लोज हो गई अपनी। चलता रहेगा sideways movement, trending movement, stop loss hitting, profit booking, सब कुछ चलेगा। मेन पॉइंट क्या है, आप जो स्टडी कर रहे हैं किस हद तक वो सही हो रही है, किस हद तक मार्केट उसको सही साबित कर रही है, आप जो स्टॉप लॉस लगा रहे हैं किस हद तक आपका स्टॉप लॉस सेफ है, आप जो टारगेट्स लगा रहे हैं या फिर जहां पर आपकी एंट्री है वो एंट्री क्या सही है या फिर गलत है, आपको मालूम होना चाहिए। एक पूरा सिस्टम होना चाहिए आपके पास, एक पूरा वे होना चाहिए, मैनेजमेंट होना चाहिए। ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करते अपनी बातों को, वीडियो यहीं पर क्लोज करते हैं। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, देखते हैं कोई अच्छा ट्रेडिंग सेटअप मिलेगा तो उसको ज़रूर आपके साथ हम शेयर करेंगे। TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हैं। आज हमने ग्लेनमार्क को मॉर्निंग में शेयर कर दिया था अपने ग्रुप में, एंड ग्लेनमार्क के साथ साथ एक स्टॉक और शेयर किया था हमने एस बी आई कार्ड का। ओके, एस बी आई कार्ड को आप लोग कल के दिन रख सकते हो अपनी वॉच लिस्ट के अंदर। प्राइस अगर यहाँ से डाउन साइड की तरफ मूव करेगा, डाउन साइड की तरफ अगर मूव करता है तो एक अच्छा मूवमेंट, आपको बड़ा मूवमेंट देखने को मिल सकता है एस बी आई कार्ड के अंदर अगर ये गिरता है तो। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.